देखिए, अगर ज़मीन आपकी बंधक है, उस पर लोन का आदेश चढ़ा है, आपका दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, तो उसके संबंध में मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतर आदेश लाया हूँ, कमेंट्री, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, कई मामलों में क्या होता है, जब भी आप ज़मीन खरीद लेते हो तो वहाँ पे ज़मीन पर लोन होता है, बंधक का आदेश होता है, कई बार आप लोग पता नहीं चल पाता है। तो वहाँ पे ऐसी कंडीशन में जब आप पत्रावली वहाँ पे दाखिल करते हैं, दाखिल खारिज नामांतरण के लिए आवेदन देते हैं, तो वो रिजेक्ट कर देता है कि भाई भूमि बंधक है, करते नहीं है, ठीक है। तो कई लोग मेरे पास फ़ोन कॉल्स करते हैं कि सर कोई ऐसा आदेश मिल जाए जिससे मैं तहसीलदार को दिखा दूँ और थोड़े बहुत मान लीजिए उनसे रिक्वेस्ट कर लूँ तो वो कर दें, क्योंकि भाई अधिकारी को चाहिए रेफरेंस, ठीक है, कुछ ना कुछ तो चाहिए, तभी तो वो कलम चलाएगा, वैसे अपनी कलम कौन फांसना चाहेगा भाई, सरकारी अच्छी खासी उसकी नौकरी है। तो मैं आपके लिए आदेश लाया हूँ, अगर इससे आपका दाखिल खारिज हो सकता है तो इस आदेश को देख लें, इसकी पीडीएफ भी आप मेरे द्वारा ले सकते हैं, इतनी कमेंट्री की, ठीक है, डिस्क्रिप्शन सहित ओनली, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप कोई बेहतर कानूनी सलाह किसी भी मैटर में लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए आदेश क्या कह रहा है वो आप जान लीजिए। विक्रय विलेख के आधार पर, विक्रय विलेख यानी कि सेल डीड बैनामा के आधार पर लंबित नामांतरण कार्रवाई, नामांतरण यानी कि दाखिल कार्रवाई, दाखिल खारिज की कार्रवाई इस तर्क के आधार पर नामंजूर नहीं की जा सकती कि विक्रय की विषय वस्तु को भूमि बंधक बैंक के पक्ष में बंधक किया गया था। ये आदेश दिया गया है रामकुमार बनाम रामकिशन, ठीक है। अब इंग्लिश में इसका वर्जन देख लीजिए, ठीक है। अगर ये आप एक कमेंट्री, ये जो कमेंट्री जो है विद डिस्क्रिप्शन के आप चाहते हो पीडीएफ के रूप में, तो कमेंट्री आप इतनी ले सकते हो, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए इंग्लिश में क्या कह रहा है, the mutation proceeding pending on this basis of a sale deed can not be reject on the plea that subject matter of sale was mortgage in favour of a land mortgage bank, ठीक है। ये स्पष्ट दिया गया है, आप अपने विशेषज्ञ वकील को दिखा सकते हो कि सर अगर इससे काम हो जाए, या मान लीजिए आप इस संबंध में लीगल एडवाइस लेना चाहते हो तो ले सकते हो, आप इसकी पीडीएफ लेना चाहो ले सकते हो, और हो सकता है मुझे लगता है कि इससे काम आपका हो जाएगा अगर बंधक संबंधी मामला है तो। काफ़ी पुराना आदेश है, ठीक है जी। और भी मान लीजिए अगर आपका कोई क्वेश्चन हो दाखिल खारिज से संबंधित तो वो भी देखिए। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर मान लीजिए बैंक बंधक है आपका ज़मीन, तो उसका उससे रिक्वेस्ट करिए कि भाई जो भी पैसा है वो अपना पैसा भरिए और इससे जो है बंधक आप कटवाइए, क्योंकि भाई बंधक अगर मान लीजिए म्यूटेशन हो गया फिर भी बैंक आपको नोटिस देने लगेगा, ठीक है ना। तो पहले तो आप ये चेक करें कि ज़मीन बंधक तो नहीं है। इसके लिए आप रजिस्ट्री ऑफिस से जो है भारमुक्त प्रमाण पत्र बारह साला निकलवा सकते हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा भी साथियों आप जो है चेक कर सकते हैं। और उसके बाद अगर बंधक है तो उससे कहिए भाई इतना पैसा कटेगा, बंधक आपकी भूमि है, और आप खुद बैंक में जमा करके एनओसी लेके और वहाँ पे दे दीजिए, बंधक आपका कट जाए, ठीक है। और इसके संबंध में मान लीजिए अगर आप उत्तर प्रदेश में कोई ज़मीन खरीद रहे हैं, आप बेहतर तरीके से डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाह रहे हैं कि इसमें डबल रजिस्ट्री, अंश से अधिक विक्रय, बंधक तो नहीं है, ठीक है, तो वो भी चीज़ें आप चेक करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथियों, ठीक है।